Hello everyone, Welcome back to my channel and my name is Pujadaksh and I am a proud TLF creator. आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि अगर आपने Forever Living Products Company के बारे में सुना है या किसी ने आपको इस Company के बारे में बताया है और आपने इस Company की Training, Sessions और Webinars भी लिए हैं तो आपके माइन में ये कोशन जरूर आया होगा कि क्या सच में अगर हम इस Company को जॉइन करते हैं तो क्या हमें कोई भी प्रोड़क्त सेल नहीं करना पड़ेगा तो आज की वीडियो में हम यहीं बात करने वाले हैं मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब किजिए तो अगर आपको किसी भी Training में, किसी भी Webinar में, Shessions में, Forever के बारे में ये बताया जाता है कि आपको केवल लोगों को जॉइन कराना है, लोगों को इस कंपनी के बारे में बताना है, तो ऐसा नहीं है अगर आप किसी परसन को भी इस कंपनी में जॉइन कराते हो, इस कंपनी में 2CC करता है आपके साथ तो वो भी एक product को ही purchase करता है, वो भी आप indirect selling ही करती हो, कंपनी के product का तो आप यहीं से समाज सकते हो, कि आपको product sale करना है या नहीं और इस वर्ड में कोई भी ऐसा business नहीं है, जिसमें आपको product sale नहीं करना पड़ता sale आपको हर जगा करनी होती है, चाहें वो direct हो या indirect या कोई service हो सकती है, आप service को sale करते हो, या आप किसी product को sale के बिना कोई भी business नहीं है, अगर किसी business में sale नहीं होती, हम उसे business नहीं कह सकते तो जहाँ पर sale और purchase होती है, वहीं business होता है तो forever living products एक company है, जो की direct selling company है, अपने product direct customer तक sale करती है तो जब हम बात करते हैं forever के work की, तो जब आप forever की product use करके direct customer को product की बारे में बताते हो या कोई person होता है, कोई आपका relative है, कोई आपका friend है, आप forever की product की बारे में उसे बताते हो और वो आपसे खुद product purchase करता है, तो आप उस time पर direct selling करते हो तो अगर आप forever में direct selling करते हो, इस तरीके से, दूसरों को बता कर, और दूसरों को direct product sale करते हो तो company आपको commission देती है, company आपको discount provide करती है, products पर, से आप अपनी income and करते हो तो अगर आपको पता है, कि हम forever living products में, अगर किसी का 2CC कराते हैं, अगर किसी को join कराते हैं, और वो आपके साथ 2CC करता है तो आप खुद ही सोचते हो, कि जब वो person 2CC करता है, तो company उसे direct product sale करती है और हम यह लगता है, कि हम तो product बेची नहीं रहे, हम तो logo का 2CC करा रहे हैं, पर नहीं ऐसा नहीं है वहाँ पर भी आप indirect way में product का ही sale करते हो आप company के product को indirect way में, लोगों से 2CC कराकर ही product को sale करते हो तो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी समझ में आया है, और आपका ये doubt clear हुआ है कि क्या मुझे forever को join करने के बाद product sale करने पड़ेंगे, तो I hope कि आपको यहाँ पर answer मिल गया होगा आप indirect way में और direct way में दोनों तरीके से ही company के product sale ही करते हो आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही और अगर आप मेरे से connect होना चाहते हैं कोई भी question और doubt पुछने के लिए तो आप direct उपर दिये हुए number पर contact कर सकते हैं Thanks for watching this video